नमस्कार, मैं सिमरनजीत सिंह Biharinews से। विज्ञापन से बनी दुल्हन और दुल्हन बन गई सांसद, है ना? बड़ी दिलचस्प कहानी है और कहानी भी है Bihar से। ये कहानी है उस लड़की के किस्मत की जिसके परिजनों ने अखबार में निकले विज्ञापन से प्रभावित होकर शादी करा दी और उसके किस्मत ने उसे दो बार विधायक, जी हां, दो बार विधायक और इस बार लोकसभा का सांसद बना दिया। और शादी भी हुई तो कब? पितृपक्ष यानी श्राद्ध के दिनों में, जिसे हमारी संस्कृति में आमतौर पर अशुभ समय माना जाता है। इन दिनों किसी किस्म की कोई मांगलिक कार्यक्रमों को इस दौरान आयोजित नहीं किया जाता। लेकिन उस वक्त ऐसी परिस्थितियां बन गई थी कि शादी पितृपक्ष में करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। हम बात कर रहे हैं Bihar की Siwan lok sabha seat से चुनाव जीतकर संसद का सफर तय करने वाली Kavita Singh का। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में Kavita Singh ने बाहुबली और बड़े दबंग माने जाने वाले राष्ट्रीय जनता दल के पूर्व सांसद शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब को परास्त कर दिया। सांसद Kavita Singh की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है, बिल्कुल किसी फिल्मी कहानी की तरह। इस कहानी को सुनकर आप थोड़े हैरत में पड़ सकते हैं, लेकिन ये जो घटना है, ये जो कहानी है, ये पूरी तरह सच है। Kavita Singh का राजनीति में आना एक घटनाक्रम था, लेकिन लोकसभा का यह चुनाव जीतकर उन्होंने अपने कामयाबी की हैट्रिक लगा दी है। सिवान जिले की दरौंधा विधानसभा सीट से जदयू की विधायक थी जगमातो देवी। अपने कार्यकाल के दौरान ही उनका निधन हो गया। उनके इकलौते बेटे थे अजय सिंह। अजय सिंह ने अपनी मां की जगह पर पार्टी से टिकट मांगा। चूंकि अजय सिंह का इतिहास बाहुबली का रहा था, उनके नाम पर कई गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं, इसलिए सी एम नीतीश कुमार ने उनको टिकट देने से इनकार कर दिया और कहा कि आपको टिकट देने से पार्टी की छवि प्रभावित हो सकती है। अगर आप चुनाव के पहले शादी कर लेते हैं तो हम आपकी पत्नी को उम्मीदवार बना सकते हैं। अजय सिंह के खिलाफ कई मामले थे, लिहाजा उनका विवाह होना इतना आसान भी नहीं था। इसके लिए उन्होंने बाकायदा अखबार में विज्ञापन दिए। विज्ञापन भी बड़े अजीब किस्म का था। दुल्हन के लिए कुछ शर्तें रखी गई थी। पहला यह था कि लड़की पच्चीस वर्ष से अधिक की होनी चाहिए, उसका नाम वोटर लिस्ट में होना चाहिए, उसे राजनीति का ज्ञान होना चाहिए, बोलने में ठीक ठाक होनी चाहिए और अगर लड़की शिक्षित हुई तो उसे प्राथमिकता दी जाएगी। सोलह लड़कियां इस विज्ञापन को पढ़कर शादी के लिए तैयार हो गई।
लेकिन अजय सिंह को पसंद आई Kavita Singh, जो छपरा की जे पी विश्वविद्यालय की पोस्ट ग्रेजुएशन की छात्रा थी। Kavita Singh को अजय सिंह के परिजनों ने भी पसंद कर लिया। उपचुनाव की घोषणा हो चुकी थी, समय बहुत कम था, दिन पितृपक्ष के चल रहे थे। बावजूद इसके अजय सिंह और Kavita Singh की शादी हुई। शादी के तुरंत बाद Kavita Singh ने नामांकन किया और दो हज़ार ग्यारह के उपचुनाव में जीतकर Bihar विधानसभा की सबसे कम उम्र की विधायक बन गई। कविता ने दो हज़ार पंद्रह का भी विधानसभा चुनाव बड़े अंतर से जीता। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में Kavita Singh को जदयू ने अपना उम्मीदवार Siwan lok sabha seat से बनाया, तो यहां भी किस्मत ने उनका साथ दे दिया। Kavita Singh ने अच्छे खासे मार्जिन से यह चुनाव जीत लिया और आज की तारीख में Kavita Singh सिवान लोकसभा क्षेत्र से जनता दल यूनाइटेड की सांसद हैं। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे YouTube channel Bihari news को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारे इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।